Find the length of the height of an equilateral triangle of side twenty, 24 centimetre. कह रहा है कि जो आपका एक equilateral triangle है जिसके एवरी साइड्स आर गिवन, मतलब जिसके साइड आपका कितना 24 सेंटीमीटर, तो देन आपको क्या कैलकुलेट करना है, height of the height of the equilateral triangle. तो क्या होता है हाइट ऑफ, देखो this is your equilateral triangle, equi equilateral triangle आपका ए एंड बी और सी। Equilateral triangle कब होगा, देन आपका A B equal to A C और इक्वल टू बी सी, मतलब जो होता है लेंथ ऑफ जो होता है A B equal to A C equal to B C. Okay, then आप कह सकते हैं इसे आपका equilateral triangle है, ठीक है। देखो गिवन में क्या दिया है, गिवन में जो आपको दिया है ईच साइड दिया है, ईच साइड दिया, ईच साइड कितना दिया आपका 24 सेंटीमीटर दिया। देन आपको क्या कैलकुलेट करना है, आपको कैलकुलेट करना है height of an equilateral triangle. क्या देखो, देखो height of equilateral triangle calculate करना है। देन देखो हाइट ऑफ जो होता है, height of an equilateral triangle का फॉर्मूला क्या होता है आपका root under root under three by four A होता है। ए फॉर आपका side of equilateral triangle. Okay, then देखो तो आपका हाइट ऑफ equilateral तो थ्री बाई फोर ए दिया है, तो आप root three by four and A is what कितना दिया आपका ए twenty four centimetre. Twenty four centimetre आपसे बोला है कि आप जो होता है रूट थ्री के बदले वन पॉइंट सेवन थ्री ही ले, ठीक है। देन रूट थ्री के बदले आप कितना one point seven three into twenty four by four. देखो आप फोर से इसको कितना बार काटे, सिक्स बार में, छः चौका चौबीस होता है। Then one point seven three into six, then आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना होगा, आपका जो होगा ट्वेंटी पॉइंट जो होता है सेवन सिक्स सेंटीमी-, सेंटीमीटर होगा। सॉरी दोस्तों, जो होता है आपका हाइट ऑफ equilateral triangle का फॉर्मूला होता है रूट थ्री बाई टू होता है, root three by root three root three by two into A होता है। यहाँ पर भी आपका टू हो जाएगा, ठीक है। देन आपका यहाँ पर भी कितना हो जाएगा आपका जो होता है यहाँ टू हो जाएगा। देन टू से आप कैंसिल करोगे ये सिक्स को, टू से कितना हो जाएगा आपका, टू से ट्वेंटी फोर को कैंसिल करोगे, देखो यहाँ पे तो आपका one point seven three into twenty four by two, two से आप कितना ट्वेल्व, एंड देन जो होता है ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करोगे आपका twenty point seven six centimetre आपका हाइट ऑफ जो होता है क्या आएगा, ट्रायंगल आएगा, ठीक है। प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगे देन लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ओके, थैंक यू दोस्तों।